तो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करते हैं कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियोस में। और आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि digilocker एप्लीकेशन में document file kaise save या फिर अपलोड किया जाता है। ठीक है, अगर दोस्तों आप भी digilocker एप्लीकेशन का यूज़ करते हो और आप अपने digilocker एप्लीकेशन में किसी भी document file को सेव करके रखना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आप सभी को पूरा डिटेल बताने वाला हूँ। इसलिए दोस्तों इस वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखते रहना। चलिए आज के इस वीडियो को सबसे पहले यहाँ से कर लेते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों digilocker एप्लीकेशन पर किसी भी document file को सेव या फिर अपलोड करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, ध्यान से देखना है इस वीडियो को एंड उसके बाद आप सीख जाओगे कि digilocker एप्लीकेशन पर किसी भी document file को सेव या फिर अपलोड कैसे किया जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले आपको इसके लिए आपको अपने digilocker एप्लीकेशन को ओपन करना है और जैसे ही दोस्तों आप इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे आपके सामने इस एप्लीकेशन के होम इंटरफेस आ जाएंगे, जहाँ पर दोस्तों आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो कुछ इस तरीके से ये एप्लीकेशन ओपन होकर के आ जाएगा। अब सिंपली आपको नीचे आना है और जैसे आप नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलेगा digilocker ड्राइव। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो ये ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर दो। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ से आपको सारी की सारी डिटेल्स देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो, आप यहाँ पर एक जीबी तक का डेटा आप यहाँ पर स्टोर करके रख सकते हो। ठीक है, ऊपर की साइड में यहाँ पर आपको सारा चीज़ देखने को मिल जाता है। उसके बाद आप नीचे आओ, यहाँ पर सबसे पहले आपको Documents का ऑप्शन मिल जाता है एंड उसके बाद एजुकेशन एंड उसके बाद यहाँ पर आपको हेल्थ का ऑप्शन मिल जाता है। तो आप यहाँ पर जो भी अपलोड करके रखना चाहते हो उसको सिलेक्ट कर लो। ठीक है, तो यहाँ पर मैं डॉक्यूमेंट यहाँ पर सेव करने वाला हूँ, तो यहाँ पर मैं डॉक्यूमेंट फाइल को सिलेक्ट करता हूँ एंड यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो ऑलरेडी पहले से मैंने एक यहाँ पर डॉक्यूमेंट फाइल को यहाँ पर सेव कर रखा है। अब दोस्तों अगर आप यहाँ पर सेव कर के रखना चाहते हो तो इसके लिए आपको नीचे में यहाँ पर आपको प्लस का आइकन मिल जाता है, इस पर क्लिक कर दो। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा अपलोड फाइल के, इस पर क्लिक करो और जैसे आप अपलोड फाइल के ऊपर क्लिक करोगे आपको यहाँ पर सारे के सारे डॉक्यूमेंट फाइल देखने को मिल जाएंगे। इस ऊपर के साइड में यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो इमेज है, Documents है और भी बहुत सारे ऑप्शन है। तो सिंपली आपको डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करना है एंड उसके बाद आपके मोबाइल फ़ोन में जितने भी डॉक्यूमेंट फाइल होंगे यहाँ पर आ जाएंगे। ठीक है, अब यहाँ पर आप जो भी अपलोड करके रखना चाहते हो उसको सिंपली यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं एक डॉक्यूमेंट फाइल को सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो कुछ इस तरीके से ये डॉक्यूमेंट फाइल यहाँ पर ये सेव हो चुका है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप digilocker एप्लीकेशन में आप अपना डॉक्यूमेंट फाइल सेव या फिर अपलोड करके रख सकते हो। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये सारी बात समझ में आ गई होगी एंड आप लोगों को ये वीडियो पसंद भी आई होगी। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर ना विजिट करो तो सब्सक्राइब करके साथ में गाइस बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के नोटिफिकेशन पर सेट जरूर से कर लेना, क्योंकि गाइस यहाँ पर आप सभी को इसी तरह के हेल्पफुल वीडियोस मिलते रहेंगे। तो फिर आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं कुछ ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोस के साथ। तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।